इस वीडियो में आप सभी के लिए गोरकपूर डेवलेप्मेंट अथार्टी की नई स्कीम जिसमें लगबग टोटल प्लोट्स दो सो बीस जी हाँ टोटल तीन स्कीमें गोरकपूर डेवलेप्मेंट अथार्टी यूपी में एक नई स्कीम निकाली गई है जिसका पंजी करन रेइस्ट्रेशन कराने का समय 9 अक्टूबर 2023 रखा गया है तीन स्की में गोरकपूर और द्योगिक विकास प्रदिकरान अथॉर्टी ने निकाली है किस साइस के प्लॉट है किस केटिगरी में है और आप किस चीज में इसमें अपलाई कर सकते हैं हम आपको एक खास अब्डेशन देके आए हैं तो वेलकम बैक एक बार फिर से आप सभी का पहले जोटा स्वागत करते हैं जो पहली बार आए हैं हम उमीद करते हैं इस चैनल से जुड़ जाए क्योंकि हर स्कीमों का खास अब्डेशन इस चैनल के महात्यम से आपको मिलता रहा है और मिलता रहेगा तो आपको एब बता दे गौरकपूर औध्योगिक विकास प्रदी करन ने नवरात्री के शुव अफसर पर गीडा के विभिन सेक्ट्रों में औध्योगिक प्यफसाइक भुकंडों का ऑनलाइन माध्यम द्वारा जी हाँ प्राप करने का सुनहरा अफसर दिया है जिसमें ऑनलाइन पंजी करन का प्रारम तिथी 9 अक्टूबर 2023 रखी गई है अब हम बात करते हैं किस कैटिगरी में प्लॉट निकाले गए हैं तो सबसे पहले जो एक स्कीम जिसमें लगबर टोटल 41 प्लॉट आपको देखने को मिलते हैं जो कि सेक्टर 13, सेक्टर 15, सेक्टर 26 और सेक्टर 27 में स्थित हैं आपको बता दे ये समानने औध्योगों हेतु उपलब औध्योगिक भुकंडों का विवरन केटेगरी के अगला जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है कार्मेंट पार्क के लिए जी हाँ, गार्मेंट पार्क में मातर रेजी मेट गार्मेंट से संबंदित इकाईयों के अवंटन हेतु उपलब औध्योगी बुकंडों का विवरण है, जिसमें मातर 37 प्लॉट्स हैं, जो आपको 26 सेक्टर में 0 से 1000 वर्ग मीटर तक के आपको साइज देखने को मिलते हैं. जिसमें मातर 60 प्लॉट्स है, जो आपको सारे के सारे सेक्टर 28 में देखने को मिलते हैं, लगबल 0 से 1000 वर्ग मीटर सबसे कम जिसमें 22 वुकंड हैं, उसके बाद 1001 से 4000 वर्ग मीटर के 33, 4001 से 20,000 वर्ग मीटर तक के 3, और 20,000 वर्ग मीटर से अधिक के मातर 2 प्लॉट्स, तो टोटल 60 प्लॉट्स इस केटिगरी में आपको देखने को मिलते हैं, अब लास्ट सेग्मेंट, लास्ट केटिगरी ऑफ स्कीम वो है व्यफसाइक योजना के अंतरगक उपलब भुकंडो का विवरन, इसमें मातर 82 प्लॉट्स हैं, जो की सेक्टर 13, सेक्टर 22, सेक्टर 23 इसमें स्थित हैं, साइस की बात करें, 0 से 1000 वर मीटर टके मातर 80 प्लॉट्स और 1001 से 4000 वर मीटर तके आपको दो प्लॉट्स देखने को मिलते हैं, अब बात करते हैं, how to apply, क्या इसके नियम है आवेदन करने के, बुकंडो के अवंटन के संबंध में आपको वित्रकरन शर्ते तथा बुमी की दरे गीडा की वेबसाइट दी गई है, www.gida.gkp.in पर आप जाके इसका e-browser जो है देख सकते हैं, और ध्योगिक भुकंडो हेतू आवेदन वेबसाइट जो इसकी दी गई है, निवेश मित्रा जो की www.nivetra.up.nic.in पर रेइस्टर करने के उपरां किया जाना होगा, मतलब आपको रेइस्टरेशन करने के लिए इस वेबसाइट में जाके आप इसमें कर सकते हैं, और आपको इसमें e-auction के माध्यम से व्योगण e-auction के माध्यम से उपलब्ध होंगे, e-auction हेतू आवंदन जो आपको इसमें आवेदन करना है, वो आपको g इडा.procure247.com पे जाके आपको इसको करना होगा, आवेदन के लिए निधारित प्रक्रिया शुल्क एवन भुकंड की कुल कीमत का 10%, 10% EMD कॉस्ट आपको धरोर राशी के रूप में ऑनलाइन माध्यम से भुक्तान किया जाना अनिवारे है, 10% जो हमेशा रेइस्टेशन amount आपको जमा करना होता है, वोही आपके लिए इसके लिए गर्मबंसरी amount है, पार्टिस्पेट करने के लिए, оноबन के पूर्व या पश्चाथ किसी नियर प्रक्रिया में परिवर्कन या पूरी आवंटन प्रक्रिया को निरस्ट करने का अधिकार मुख्य कराले अधिकारी में निहित है मुख्य काराले अधिकारी गीडा गौरकपुर तो जनाब ये था एक खास हमारी तरफ से गौरकपुर डेवलेप्मेंट अथर्टी की तरफ से जो अलग-अलग सेग्मेंट में आपको स्कीम निकाली गई जो हमने आपको अपने चैनल के मादने हमसे आप सभी भाई बंदू तक पहुचा दी है हम उमीद करते हैं ये 220 नंबर केटिगरी ओफ बलॉड जो अलग-अलग शेतर में अलग-अलग केटिगरी में जो कि आपके हिसाब से आपकी जज्जमेंट के हिसाब से आप इसमें अपने भागेदारी का हिस्सा चुन सकते हैं तो जनाब वीडियो समाप्ती करने का समय आ गया है वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूले किसी और भी तरीकी का कोई कमेंट करना चाते हैं तो आप कर सकते हैं जो नए है चैनल से जल्दी से जुड़ जाएं क्योंकि हमारे पास सिर्फ और स्किर्फ स्कीमों की बुछारे प्रॉपर्टी से डिरेटिर हमेशा रहती हैं अभी फिलाल के लिए हमें दीजे इसाज़त गुडबाई धन्यवाद